आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको सारे के सारे judiciary exams जो हमारे आने वाले हैं कुछ ही महीनों के अंदर, वो आपको मैं पूरे के पूरे बताऊंगा। लेकिन मैं आपको वीडियो के स्टार्टिंग में एक चीज क्लियर करना चाहता हूं कि ये मेरी पर्सनल एक्सपेक्टेशन है, पर्सनल एनालाइजेशन है, क्योंकि जो प्रीवियसली जितने भी exams के हमारे स्टेट वाइज judiciary की नोटिफिकेशंस आई हुई हैं उनको ध्यान में रखते हुए मैंने ये अपना एक पर्सनल अजम्पशन निकाला है। तो इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। आप लोग जानते होंगे judiciary की exams जो है स्टेट वाइज कंडक्ट करवाए जाते हैं, कोई जो है राज्य सरकार के द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है और कुछ जो है हाई कोर्ट के द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है। ये डिपेंड करता है हमारे स्टेट टू स्टेट, लेकिन यहां पर बेस्ट अपॉर्चुनिटी सभी लॉ स्टूडेंट्स के लिए आएगी। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि ये मेरी पर्सनल एक्सपेक्टेशंस है judiciary exams की नोटिफिकेशन के आने के लिए। सबसे क्रीम और सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग अभी ये बात चल रही है कि राजस्थान judiciary का जो है नोटिफिकेशन अभी आ जाएगा कुछ महीनों के अंदर। बट ये मेरी पर्सनल एक्सपेक्टेशन है भाई, अक्टूबर, नवंबर या दिसंबर तक 100% नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया जाएगा राजस्थान judiciary का नोटिफिकेशन। क्योंकि आप लोग जानते हो अभी कुछ दिन पहले ही राजस्थान जो भी प्रीवियसली एग्जाम हुआ था उसका रिजल्ट इंटरव्यू होने के बाद ऑफिशियली रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। तो जितने भी लोग राजस्थान judiciary का एग्जाम अभी उन्होंने क्लियर करा है तो उन सभी लोगों के लिए आगे आने वाले judiciary के अंदर वो आ, आ, आने वाले हैं, आ चुके हैं, तो उनको ऑल the best. तो मैं अब जो नए कैंडिडेट्स हैं जो अभी अपना exams देंगे तो उनको मैंने बता दिया है कि आप अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तक एक्सपेक्टेशन पूरी रखिए। बट भाई ये मत सोचना कि जब नोटिफिकेशन आएगा तो मैं तो जब तैयारी करूंगा, यार पहले मेरा प्री एग्जाम निकल जाए उसके बाद मैं मेंस की तैयारी करूंगा। नहीं, जो लोग ऐसा माइंडसेट करके रह जा रखते हैं भाई उनका एग्जाम जो है ना कहीं ना कहीं मेंस के अंदर अटक जाता है। प्री आप निकाल लोगे बट मेंस के आके अंदर आके आपको बहुत ज्यादा दिक्कत फेस करने को मिलेगी, जो मैं नहीं चाहता। तो मैं भी कहूंगा कि आप इस वीडियो को देखने के बाद अभी के अभी टॉपिक वाइज मेंस के टूटे फूटे परफेक्शन के साथ अपने आंसर्स लिखना चालू कर दीजिए। अगर आपकी आंसर राइटिंग परफेक्ट होगी ना तो आपको जज बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। ये मेरा पूरा आपके लिए ब्लेसिंग्स हैं और आपके लिए मैं पूरा हमेशा साथ रहता हूं। आप लोग देखते भी होंगे कि फ्री judiciary की क्लासेस में मैं कंडक्ट करवाता हूं। तो यहां पर मैंने आपको बता दिया राजस्थान और राजस्थान एपीओ का। देखो यहां पे ना राजस्थान का एक फंडा होता है कि यार हम ना एक टाइम पे एक ही एग्जाम कंडक्ट करवाएंगे, या तो हम एपीओ का एग्जाम कंडक्ट करवाएंगे या तो हम judiciary का एग्जाम कंडक्ट करवाएंगे। तो बहुत टाइम हो गया अभी एपीओ का एग्जाम नहीं आया, तो अब मुझे ऐसा लगता है कि अब राजस्थान ना एपीओ का एग्जाम भी निकाल ले आ, निकाल सकता है। तो इसकी भी एक्सपेक्टेशन है यार अक्टूबर नवंबर तक आप थोड़ा सा वेट करो। वेट करने का मतलब है कि भाई ये मत सोचना कि नोटिफिकेशन आएगी तो ही मैं जो है अपना एग्जाम की तैयारी करना चालू करूंगा। नहीं, मेरा कहने का मतलब है कि ये एक डेडलाइन है, यहां तक आपका एग्जाम की नोटिफिकेशन आ गई तो बढ़िया है, नहीं आई तो और बढ़िया है कि आपको एक महीना दो महीना और मिल जाएगा अपने सिलेबस को कंप्लीट करने के लिए। तो मेरा मतलब यह है इस वीडियो को देखने के बाद बस आप मान के चलो कुछ ही टाइम रह गया है, अपनी तैयारी अभी से चालू कर दो। तो एपीओ के अंदर ना थोड़ा सिलेबस में भी वेरिएशन देखने को मिल सकता है हमें, ऐसा मुझे लगता है कि बहुत टाइम हो गया, एक तो नोटिफिकेशन नहीं आई और अब आएगी तो यार ऑफिशियली नए सिलेबस के साथ में आएगी। तो वैसे तो आप लोग जानते हो हमारा मेजर एक्ट्स की मैं बात करूं तो सीपीसी, सीआरपीसी, एविडेंस कॉन्स्टी, आपका आईपीसी, आपका limitation, specific relief act, contract act, family law जिसमें हिंदू लॉ और मुस्लिम लॉ दोनों कवर होता है, ये सारे एक्ट्स अपना कवर करके रखोगे भाई। ये तो हर judiciary exams में जितने भी मैं टॉपिक वाइज आपको बता रहा हूँ हर जगह ये पूछा जाएगा। तो इन exams के अलावा जो हमारे लोकल एक्ट्स होते हैं, हमारे माइनर एक्ट्स होते हैं, उसमें थोड़ा सा वेरिएशन आ सकता है, बट ये तो मेन अपने रहेंगे। तो एटलीस्ट अपने मेजर एक्ट पूरे करके रखिए अभी के अभी, ठीक है। अब MP judiciary हम जानते हैं कि अभी एग्जाम की नोटिफिकेशन आई है, तो MP judiciary का भी आपका एग्जाम जरूर आ सकता है, ठीक है। तो MP judiciary के अंदर भी आप तैयारी अपनी सॉलिड करके रखिएगा। MP judiciary का आपको पता होगा कि इनका ना एग्जाम जो अपना लॉन्च करने का, नोटिफिकेशन रिलीज करने के जो एक पैटर्न है, एक अपना जो एल्गोरिथम है, भाई ये बहुत सिंसियर है। सिर्फ मुझे MP judiciary लगता है कि आप पूरे पास्ट रिकॉर्ड दिखा लो भाई, हर साल ये एग्जाम कंडक्ट करवाता है। तो जितने भी लोग MP की तैयारी कर रहे हैं ना, उनके मन में एक श्योरिटी रहती है और एक वो सिक्योर रहते हैं कि यार इस बार मेरा एग्जाम नहीं निकला ना, अगले साल तो नोटिफिकेशन आएगी तो मैं अगले साल भी ट्राई जरूर करूंगा। ये एक सिक्योरनेस रहती है जो अच्छी चीज है, जो मुझे अपना पर्सनली लगता है यार हर स्टेट को फॉलो जरूर करना चाहिए। आप लोग क्या मेरी बात को ये वाली एग्री करते हो तो मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बता दीजिएगा। दिल्ली judiciary मुझे लगता है कि शायद 2023 के अंदर 100% आएगा, और हाँ MP के मेरे एक्सपेक्टेशन है जनवरी दिसंबर तक आ जाएगा, क्योंकि यही ये अपना यही महीना रखती है, दिसंबर जनवरी फरवरी तक अपना नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया जाता है, और अब इस बार भी मुझे लगता है ये फॉलो होगा। दिल्ली judiciary की मैं बात करूं, देखो मुझे एक्सपेक्टेशन तो दिल्ली से नहीं है कि ये कब आएगा, ठीक है, पहली बात। लेकिन मुझे लगता है 2023 में आएगा, क्योंकि जब नया सिलेबस आया था ना उसमें लाइन भी लिखी हुई थी कि हम हर साल एग्जाम को कंडक्ट करवाएंगे। तो उसके बेसिस पे अगर मैं बात करूं, और दिल्ली judiciary के अंदर वैकेंसीज की भी बहुत ज्यादा कमी है, तो उसको मैं ध्यान में रखते हुए मुझे ऐसा लग रहा है कि फरवरी मार्च में आएगा। अगर फरवरी मार्च में नहीं आता तो मई या जून में आ सकता है, ठीक है। ये दो महीने हैं जो अपना दिल्ली टारगेट लेके चलता है। बिहार judiciary का मेरा एक्सपेक्टेड है 2023 में कभी भी आ सकता है, बट तो मार्च अप्रैल तक आप मान के चलिए आ सकता है। हरियाणा judiciary की मैं बात करूं, एक्सपेक्टेड डेट आपकी हरियाणा judiciary मुझे पूरी पूरी इंट्यूशन है, आ, पूरा पूरा मेरे अजम्पशन है कि हाँ 2023 में 100% आएगा फरवरी मार्च तक में। तो ये ऑफिशियली जो मुझे लगता है कि exams अभी आ सकते हैं 2023 के स्टार्टिंग में और हमारे 2022 के एंड में, जो जो मुझे लगता है। आप लोग कितना सहमत हो मेरी बात से, तो आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है कि नहीं सर एक और ये वाला एपीयू का एग्जाम ये वाली पर्टिकुलर स्टेट कंडक्ट करवा सकती है, ऐसा आपका अजम्पशन है, तो मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताएगा। मेरे साथ में और जो बाकी सभी लोग हैं उनको भी आपकी बताई हुई बात कमेंट बॉक्स के अंदर बहुत ज्यादा सेटिस्फैक्ट्री रहेगी। तो all the best all of you. आपका कोई भी दिक्कत आएगी, कोई भी दिक्कत परेशानी आएगी तो कमेंट बॉक्स के अंदर बताइएगा, मैं आपके डाउट को पिक करके वीडियो की मदद से सभी लोगों को आपका डाउट क्लैरिफाई जरूर करूंगा। तो अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट जरूर करिएगा, और कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स के अंदर अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर बताइएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, धन्यवाद।